Good morning friends. In this video we will revise the poem Where the Mind is Without Fear and we will discuss some important questions from examination point of view. Examination point of view से जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उनको डिस्कस भी करेंगे और पोएम को एक बार रिवाइज भी करेंगे। Already this poem has been taught by me on my channel. मेरे चैनल पे ये poem already line by line पढ़ाया हुआ है। So in this video we will do the preparation for the examination. Examination point of view से हम लोग पोएम को पढ़ेंगे कि कहाँ कहाँ क्या क्या कौन कौन सा मुख्य टॉपिक है जिसको इसमें हाईलाइट करना चाहिए। तो सबसे पहले कि ये एक बार लाइन का अर्थ देख लें सीधे सीधे, सिंपल सिंपल, बिना कुछ ज़्यादा कहे हुए। This poem has been composed by Rabindranath Tagore. ठीक है, सो रविंद्रनाथ टैगोर का लिखा हुआ ये पोएम वर्ल्ड क्लास का पोएम, वर्ल्ड फेम का पोएम है ये, विश्व प्रसिद्ध कविता है इनकी। And this poem has been taken from Gitanjali. Gitanjali नाम की जो उनकी किताब है, जो काव्य का संग्रह है, उसमें से ये पोएम लिया गया है। और उसके उसी गीतांजलि के लिए रविंद्रनाथ ठाकुर, ठाकुर को रविंद्रनाथ टैगोर, एक्चुअली उनका पहले का नाम था रविंद्रनाथ ठाकुर और अंग्रेज़ों ने उनको टैगोर बना दिया। So today we also call him Tagore. So where the mind is without fear, जहाँ दिमाग बिना भय के हो। मनुष्य के जीवन की सबसे बड़ी समस्या क्या है? तो वह है भय, फियर। आदमी आजीवन डरता रहता है, इस बात का भय तो उस बात का भय। ठीक है, घर से बाहर निकलेंगे तो कोई लूट लेगा, इसका भय है। शाम में घर वापस आएंगे कि नहीं, इस बात का है भय। घर में कोई बीमार पड़ जाए तो उसका इलाज ठीक से होगा कि नहीं, इस बात का भय। पढ़ लिख जा रहे हैं तो पढ़ने लिखने के बाद नौकरी होगी कि नहीं, इसका भय। ठीक है, तो ये तो ये सब बातें होती हैं मनुष्य के लाइफ में। तो ये पोइट का कहना है, the poet says where the mind is without fear, दिमाग बिना भय के कहाँ होगा। Where the mind is without fear, दिमाग में कोई डर नहीं हो, वो जगह कहाँ मिलेगी। Where the mind is without fear, जहाँ दिमाग बिना डर के हो, इस प्लेस की तलाश है। The poet is searching for a place where the mind is without fear. So where the mind is without fear, जहाँ दिमाग बिना डर के हो, और and head is held high, और मस्तक आदमी का ऊंचा हो। वेयर नॉलेज is free, जहाँ नॉलेज फ्री हो, नॉलेज के लिए शुल्क नहीं लगे, नॉलेज फ्री ऑफ कॉस्ट हो और फ्री ऑफ ऑल बाउंड्रीज हो, पूरा कोई बंधन नहीं हो ज्ञान पर, जिसको जो मन में आवे सो पढ़े। ये नहीं हो सकता है कि डॉक्टरी पढ़ना है, उसकी उसकी सीट इतनी ही है तो और लोग नहीं पढ़ सकता है, ऐसा नहीं होना चाहिए। जो भी स्टडी करना चाहता है, नॉलेज कर लेने का, उसको फ्रीडम होना चाहिए, ये होना चाहिए। अपने यहाँ है कि नहीं है ये बात की बात है। जिस समय पोएम लिखा गया था उस समय देश गुलाम था, ठीक है, तो गुलाम था तो गुलामी के समय में देश में जो समस्याएँ थी उन पर निशाना है। नॉलेज इज़ फ्री, मतलब नॉलेज फ्री नहीं था सबों के लिए। अभी दूसरी बात है कि आज है कि नहीं आपके यहाँ। आज भी तो सरकारी स्कूल्स हैं और प्राइवेट स्कूल्स हैं, तो प्राइवेट स्कूल्स में बच्चे पढ़ते हैं तो वहाँ फीस लगती ही लगती है। तो अब कहेंगे कि सरकारी स्कूल में बच्चे क्यों नहीं जाते, तो भाई सरकारी स्कूल में पढ़ाई अच्छी नहीं होती तो बच्चे वहाँ इसलिए नहीं जाते। प्राइवेट स्कूल में बच्चे जाते हैं तो वहाँ पढ़ाई होती है तो वहाँ फीस लगती है। Knowledge is free not is not today. आज भी अपने यहाँ नॉलेज फ्री नहीं है। Knowledge is not free, we have to pay to get high quality knowledge, but it is not the matter. Where the world has not, because our country is free today, where the world has not been broken up into fragments, जहाँ संसार छोटे छोटे टुकड़ों में बटा हुआ न हो। किस बात के लिए टुकड़े में बट जाते हैं हम? तो बाय नैरो डोमेस्टिक वॉल्स, अपने तुच्छ, अपने तुच्छ स्वार्थों के लिए, अपने तुच्छ स्वार्थ की दीवारों से घिर जाती है दुनिया, छोटे छोटे टुकड़ों में बट जाती है दुनिया। यहाँ से दीवार मेरी, वहाँ से दीवार तेरी। Whose words come out from the, where words come out from the depth of truth, जहाँ सच्चाई की गहराई से शब्द निकलते हों, अर्थात आदमी सच बोलता हो। सच क्यों नहीं बोलता है आदमी? क्योंकि उसके मन में डर रहता है। We are fearful, so we are not able to speak the truth. सत्य बोलने के लिए, सच बोलने के लिए आदमी में ताकत होनी चाहिए। सच बोलिएगा, चोर को चोर कहिएगा तो मार लाठी के कपार फोड़ देगा आपका। तो कहने का अर्थ कि आपको सोच समझ के बोलना पड़ता है, because you are fearful, you are under the fear of this system, of this process in which we are living. So where words come out from the depth of truth, but the poet wishes that the place should be such as, uh, the people will be able to speak their heart's feeling. They should not feel any type of fear. They should be able to speak the truth without any fear. Where tireless striving, tireless मतलब अथक, स्ट्राइविंग मतलब प्रयास, स्ट्रेचेज मतलब फैलाना। तो क्या जहाँ अथक प्रयास हाथ फैलाए, इट्स आर्म्स, आर्म्स मतलब बाँह, हैंड्स, तो अपना, अपनी बाँह फैलाकर जहाँ प्रयास बाँह फैलाए किस चीज़ से? किसी को पकड़ने के लिए। तो किसको पकड़ेगा? टुवार्ड्स परफेक्शन, पूर्णता की तरफ। आदमी कोई काम शुरू करता है, we start some work and after some time we feel some difficulty, and when we feel some difficulties then we give up the work in the way, in the in the way and then we become free from that. हम लोग काम को रास्ते में छोड़ देते हैं। The poet wishes that the place should provide chance for getting perfection of all types of tireless strivings without any discrimination. Where the clear stream of reason, जहाँ क्लियर स्ट्रीम ऑफ रीजन, जहाँ चिंतन, जहाँ सोचने की जो धारा है व्यक्ति की स्ट्रीम है, has not lost its way, वह भटक नहीं जाए रास्ता। The dreary desert sand of dead habits, मृत आदतों, मृत रेगिस्तानी आदतों के, मृत आदतों के रेगिस्तान में, मृत आदतों के भयावह रेगिस्तान में जहाँ स्वच्छ चिंतन, स्पष्ट सोचने की, रीजन करने की क्षमता नष्ट नहीं हो जाए। जहाँ आदमी डर के जीता है, जहाँ सही बात बोल नहीं पाता है, वहाँ रीजन करने की, स्पष्ट बोलने की क्षमता नष्ट हो जाती है धीरे धीरे, और आदमी वही बनी बनाए बनाई लकीरों पर चलने लगता है। तो ये क्या हो जाता है? वो dreary desert sand of dead habits है। जो हमारे दादाजी करते थे वही हम भी करेंगे, हम जो करते हैं वही बाद वाले लोग करेंगे, कोई सच बोलेगा नहीं, सभी लोग पॉलिश लगाएंगे, झूठ बोलेंगे, तो ये डर के जिएंगे। तो डर के अगर जिएंगे तो आप क्या जिएंगे, क्या खाक जिएंगे? तो मतलब आप डरिए मत, निर्भय होकर के जीना सीखिए। और निर्भय होकर के जीने के लिए आपको वैसा एटमॉस्फेयर होना चाहिए जहां आपको निर्भय होकर के जीने की आज़ादी मिलती हो। Where the mind is led forward by thee into ever widening thought and action, जहाँ दिमाग, दी मतलब यहाँ भगवान का मतलब है, दी मतलब यू, इस दी का मतलब है यू, तो जहाँ ईश्वर आपको ever widening thought and action के लिए की तरफ दिमाग जाए। Where the mind is led forward, जहाँ दिमाग बढ़े, दिमाग जाए फॉरवर्ड आगे की तरफ, कहाँ पर? आपके द्वारा, बाय दी ओ गॉड, आपके द्वारा, इनटू एवर वाइडनिंग, वाइडनिंग मतलब फैलता हुआ, जो हमेशा विस्तार होता हुआ, थॉट एंड एक्शन, चिंतन और कार्य, चिंतन और कार्य जो हो वो हमेशा विस्तृत होता जाए। ये नहीं कि आज एक कदम चले तो कल भी एक कदम, आज एक कदम चले तो कल पांच कदम चलेंगे, बढ़ते चलेंगे। आज एक बात अच्छी बोले हैं, कल पांच बात अच्छी बोलेंगे। आज एक सच्चाई का सामना किए हैं, कल दो सच्चाई का सामना करेंगे। तो यह है कि thought and action should always be led forward into Mind should always be led forward by thee O God into ever widening, ever expanding thought and action. हमेशा थॉट एंड एक्शन फैलता रहे, फैलता रहे, बढ़ता रहे, विस्तृत होता रहे। Into that heaven of freedom, यह जो कल्पना की गई जहाँ ये सारी चीज़ें होंगी, नॉलेज फ्री होगा, स्ट्रीम ऑफ क्लियर रीजन होगा, जहाँ आदमी का जो थॉट एंड एक्शन में हमेशा आदमी का दिमाग फैलता रहेगा। तो ये सारा चीज़ें जहाँ होंगी, जहाँ इंसान बिना भय के रहेगा, माथा उठ उठा के चलेगा, नॉलेज जहाँ फ्री होगा, जहाँ दुनिया छोटे मोटे टुकड़ों में, छोटे छोटे टुकड़ों में बंटी नहीं होगी, तो ये सारी चीज़ें जहाँ होंगी वो वो चीज़ कहाँ होगी? तो उस चीज़ का नाम है फ्रीडम। फ्रीडम जब तक नहीं होगा तब तक वो नहीं होगा। तो वो फ्रीडम क्या होता है? जहाँ फ्रीडम हो गया वहाँ सारी चीज़ें होंगी, और सारी चीज़ें होंगी तो वो जगह हेवन हो जाएगा। हेवन मतलब स्वर्ग। तो into that heaven of freedom my father, father मतलब God, O God, into that heaven of freedom, हे पिता ईश्वर, आप उसी स्वर्ग में, उसी आज़ादी के स्वर्ग में मेरे देशवासियों को जगाइए। लेट माई कंट्री अवेक, मेरे देश को जगाइए, मेरे देशवासियों को अवेक कीजिए, जगाइए। किसमें? उसी फ्रीडम के स्वर्ग में जहाँ ये सारी चीज़ें हों जो पोएम में ऊपर हम लोगों ने देखा। Where mind should be led forward, where mind should be without fear and head should be held high. So ये सारा कुछ तभी संभव है जब आज़ादी हो। तो ये पोएम आपको ये चैनल पे मेरा जो पहले वीडियो पढ़ाया हुआ है, बनाया हुआ है, आप उसको देखें और उसमें आपको और अच्छी तरह से समझेंगे। ये मैंने शॉर्ट में आपको पढ़ाया क्योंकि और सब बहुत कुछ अभी डिस्कस करना बाकी है। <coughs> ठीक है, तो ये अब आगे देखते हैं एक्चुअली इसमें है क्या। तो सेवेंथ मई 1861 ये बंगाल में उनका जन्म हुआ। ये डेट ऑफ बर्थ है ऊपर वाला, ये डी ओ बी, ये D O B, D of birth है and date of death D O D नीचे वाला, डी ओ बी ऊपर वाला सेवेंथ में 1861 बंगाल में, और डेथ हुआ सेवेंथ अगस्त 1941 में। Rabindranath Tagore is the name of the poet. Where the mind is without fear is the name of the poem. Poem का नाम where the mind is without fear. Rabindranath Tagore is the name of the poet. Summary, अब देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि समरी आपको लिखने के लिए आता है। तो समरी आपको बहुत सारी किताबों में मिल जाएगी, पासपोर्ट में मिलेगा, कुंजिका में मिलेगा, नोट में मिलेगा, गेस में मिलेगा। लेकिन एक्चुअली क्या-क्या होना चाहिए, वीडियो देखने से आपको क्या फ़ायदा होना चाहिए, तो वो मैंने यहाँ बनाने का प्रयास किया। कुछ शब्द हैं, वर्ड्स हैं, इन टॉपिक्स को अगर दिमाग में रखा जाए तो समरी बहुत आसान है। समरी ही क्या, अगर ये वर्ड सब आपको दिमाग में रहेगा तो you will be able to answer any question regarding this poem. इस पोएम के संबंध में जो भी क्वेश्चंस आएंगे exams में आप उसको लिख पाइएगा आराम से। तो उसी को ध्यान में रख करके बनाया गया। समरी का नाम आएगा तो क्या होगा, सो देखिए, पेट्रियोटिक पोएम, ये पोएम के विषय में क्या लिखा जा सकता है? तो ये पेट्रियोटिक पोएम है, ये देशभक्ति की, देश प्रेम की कविता है। कवि देश प्रेम की बात करता है, जो कुछ भी खोजता है, उम्मीद करता है, that is about his country. तो ये पेट्रियोटिक पोएम है, तो आप लिख सकते हैं this is a patriotic poem. ये मैंने पेट्रियोटिक पोएम शॉर्ट में लिखा, याद करने के लिए आप इसको याद कीजिए। पेट्रियोटिक वर्ड रखिए दिमाग में और एग्जाम में उसके लिए एक लाइन लिखिए, this is a patriotic poem by Rabindranath Tagore. National poem, ये नेशनल पोएम है, देश की बात, राष्ट्रीय कविता है ये। तो ये this is a patriotic poem, this is a national poem, ये नेशनल पोएम भी है। India not free, the fact is that the poem was written, the poem was compose during that period when India was not free, India was slave, India was ruled by Britishers, by foreigners, विदेशियों के द्वारा, अंग्रेजों के द्वारा शासित था यह देश। तो इंडिया वाज नॉट फ्री, ये आपको तीसरा point. Prayer to God, actually ये क्या है? ये प्रेयर टू गॉड है, भगवान से प्रार्थना किया जा रहा है, प्रार्थना की जा रही है। पोएट कह रहा है, प्रेयर कर रहा है कि ओ my God, I pray to you, I pray you to awaken my countrymen into that heaven of freedom, that heaven of freedom. Freedom के उस स्वर्ग में मेरे देशवासियों को जगाइए, उनको समझाइए कि ये सोने का वक्त नहीं है, ये क्लियर सोचने का वक्त है, आज़ादी नहीं मिलेगी तो कुछ नहीं होगा। तो prayer to God to awaken the country. So why the poem has been written? To awaken the country, देशवासियों को जगाने के लिए कविता लिखी गई। प्रेयर टू गॉड है, टू अवेकन, ये जितना पॉइंट है ऊपर इसको अगर फुल सेंटेंस बना करके लिख दीजिएगा तो आपका एक लाइन हो जाएगा ये। फ्रॉम स्लेवरी, जगाना कहाँ से है? तो फ्रॉम स्लेवरी, गुलामी से उसको जगाना है। किसको? देशवासियों को। आइडियल फ्रीडम, तो आइडियल फ्रीडम की बात होगी, आदर्शवादी, आदर्श आज़ादी कैसी होगी, जो पोएम का पूरा लिखा हुआ है कि where knowledge is free, where held is head high, where mind is without fear, where no where no breaking of the world into small pieces, in small fragments, where clear stream of reason should not be lost in the desert sand of dead habits, ये सब। And after that, um, uh, where tireless striving stretches its arms towards perfection, ये सारा कुछ। आफ्टर that ये into that heaven of freedom let my country awake, मेरे देशवासियों को जगाइए। तो ये सारी जो पोएम का जो फैक्ट है, ये पॉइंट ये सारा है, ये प्रूव करता है the poet wishes to get ideal freedom, आदर्श आज़ादी पोएट को चाहिए। फ्री एजुकेशन, तो इसमें क्या क्या होना चाहिए? फ्री एजुकेशन होना चाहिए, सेल्फ रिस्पेक्ट होना चाहिए, Head is held high, मस्तक ऊंचा रहे, मतलब है कि आत्मसम्मान से आदमी जिए, इज्जत के साथ जिए, सेल्फ रेस्पेक्ट, तभी तो उसका माथा ऊंचा रहेगा। No present self, no personal self, स्वार्थ नहीं करे आदमी, नैरो डोमेस्टिक वॉल्स में बटा हुआ नहीं रहे, क्षुद्र स्वार्थों के कारण दुनिया टूट नहीं जाए। तो नो पर्सनल सेल्फ, निजी स्वार्थ नहीं होना चाहिए। डेड, डेड हैबिट्स, वही आदतें जिन जो हम लोग परंपराओं से करते आ रहे हैं और जिनकी कोई ज़रूरत नहीं है, आंख मूंद के उसको फॉलो करना, ये डेड हैबिट्स उसको बोलते हैं। जो आज के डेट में क्या बोल रहे हैं उसको, वो आउट ऑफ टाइम हो चुका है, उस, उसका टाइम पास कर गया है वो, तो टाइम पास कर गया, लेकिन आज भी हम उसको ढो रहे हैं, एक्सपायर कर गया जो हैबिट्स, फिर भी उसको हम लोग ढो रहे हैं। तो क्लियर स्ट्रीम ऑफ रीजन, सोचने की जो क्षमता हो, जो तर्क करने की क्षमता हो, आदमी की पहचान क्या है कि वो तर्क करेगा, रीजन करेगा, आंख मूंद के बैठ नहीं जाएगा, बल्कि वो आँख खोल के देखेगा, आँख खोल के देखेगा, क्वेश्चन पूछेगा कि why is it so, ये अगर पूछ पाया तो पढ़ा लिखा आदमी है, तो पढ़े लिखे आदमी की पहचान है कि वो क्वेश्चन पूछेगा आपसे। तो क्लियर स्ट्रीम ऑफ रीजन होना चाहिए, स्ट्रीम जो हो, सोचने की जो धारा हो, वो साफ साफ हो, एकदम क्लियर समझ में आवे आदमी को, ये पूछना है, ये समझना है हमें, वो दुविधा में ना जिए, रहस्यवादी ढंग से ना जिए, वो क्लियर हो उसका eyesight. Perfection of for striving, striving के लिए, प्रयास के लिए परफेक्शन हो, प्रयास जो करे आदमी वह पावे। ये ना हो कि दो चार पाँच साल दस साल पढ़ाई किए, सोचे कि ये करना है और हो नहीं पाया तो वो करने लगे, वो, वो काम करना चाह रहे थे तो वो पढ़ने लगे, तो ये सब नहीं होना चाहिए। आप जो करना चाहते हैं वो हो जाए, आप जो ये स्ट्राइविंग करें वो परफेक्ट हो, उसको परफेक्शन प्राप्त हो। ये the poet wishes in this poem, poet की यही इच्छा है इस पोएम में। नैरो डोमेस्टिक वॉल्स, यू ये अब ये बात क्या क्या है, किस चीज़ से मुक्ति होनी है आपको, तो नैरो डोमेस्टिक वॉल से, टायरलेस स्ट्राइविंग होना चाहिए व्यक्ति के जीवन में, dreary desert sand of dead habits, heaven of freedom, ये सारा कुछ टॉपिक है जो ये डिस्कस करने का मैटर है। हेवन ऑफ फ्रीडम क्या है, तो वो जहाँ ऊपर जो पोएम का पूरा समरी है, जो जो कंडीशन रखा कि ऐसा ऐसा हो जाए मेरे देश में, जहाँ लोग डरे नहीं, जहाँ उनका मस्तक ऊंचा हो, जहाँ उन उस स्पष्ट सोचते हों, जहाँ दुनिया छोटी मोटी बातों में बंटी हुई ना हो, जहाँ स्पष्ट सोचे आदमी, जहाँ, अम, अ, किसी से किसी को डर ना हो, तो ये सारा कुछ हो, तो वो क्या होगा, तो ऐसी जो दुनिया होगी, ऐसी जो आज़ादी होगी, वो स्वर्ग जैसी आवा-, आज़ादी होगी, स्वर्गिक आज़ादी होगी, जहाँ किसी को कोई दिक्कत ही नहीं होगी, किसी को किसी से कोई फियर ही नहीं होगा। There would be no fear at all from anyone to anyone. ठीक है, सो ये ऐसा अगर होगा तो उसको बोलेंगे हम लोग कि ये heaven of freedom, India of our dream. अब इस पर आधार पर क्वेश्चन क्या बनता है, स्टैंडर्ड क्वेश्चन जो आपको ये पैराग्राफ राइटिंग के लिए क्वेश्चन बने इसमें, इंडिया ऑफ our dream. तो पोएट ने जो इस पोएम में जो सोचा, जो बोला कि ऐसा होना चाहिए अपने देश में, भगवान से प्रेयर किया, वो इंडिया ऑफ our dream है। भारत में सारा फिलॉसफी है कि भाई इंडिया का गवर्नमेंट ऐसा होना चाहिए, भविष्य का भारत हमारा ऐसा हो, तो आपकी नज़रों का भारत कैसा हो। What is your dream of India, India के विषय में आपका ड्रीम क्या है। तो आप इसको आराम से लिख सकते हैं कि India is my loving country, I feel that in India there should be no fear for anyone, all person should be able to keep their head straight, head high और, और स्ट्रेट, और knowledge should be free, where, um, the world, where the country और the world should be one, should not be divided into fragments of narrow domestic walls, where clear stream of reason should, uh, be found, and where, um, all strivings, all efforts should attain, should get perfection, and that is called the heaven of freedom. So ये, ये, ये हो गया। तो ये पोएम का मीनिंग है। तो आप इंडिया को आप इसी आधार पर शेप करें, इंडिया में सारा कुछ होना चाहिए। And so my dream about India is that India should be able to get all these things, all the people of this country should be able to have all these, uh, points which the poet has mentioned in this poem. <clears throat> Importance of intellectual freedom. अब ये stream of clear stream of reason point है इसमें, तो उसका मतलब क्या है भाई? इंपॉर्टेंस ऑफ इंटेलेक्चुअल फ्रीडम, पढ़े लिखे आदमी को आज़ादी होनी चाहिए कि नहीं? देखिए अपने यहाँ पढ़ा लिखा आदमी भी है, लेकिन डर के मारे वह भी सच नहीं बोलता है, सच बोलेगा तो प्रॉब्लम खड़ा हो जाएगा। तो आपको है कि आपको इंटेलेक्चुअल मतलब बौद्धिक आज़ादी होनी चाहिए, आप जो चाहते हैं वो होना चाहिए, वो करने का आपको फ्रीडम मिले। ये नहीं कि ऊपर से आपका अपोजिशन पार्टी आपके खिलाफ लाठी लेकर के खड़ा हो जाए और आपको कुछ करने नहीं दे। ऐसा अगर होता है तो समझिए कि you are not having intellectual freedom. तो इम्पोर्टेंस ऑफ इंटेलेक्चुअल फ्रीडम ये बहुत बड़ी बात है कि इंटेलेक्चुअल भी अगर फ्री नहीं होंगे तो आम आदमी तो मूर्ख है, उसको तो ज्ञान ही नहीं है, वो क्या फ्रीडम का इंजॉयमेंट करेगा। तो इंटेलेक्चुअल को फ्रीडम का एहसास होना चाहिए और उसको इत-, इत-, ये, इतनी, इतनी ताकत होनी चाहिए कि वो उसको एंजॉय कर सके। इंटेलेक्चुअल फ्रीडम मतलब अपनी बात कहने की आज़ादी मिलनी चाहिए, इतनी हिम्मत होनी चाहिए। तो ये इंपॉर्टेंस ऑफ इंटेलेक्चुअल फ्रीडम बहुत बड़ा है। जहाँ पर इंटेलेक्चुअल फ्रीडम नहीं है वहाँ समझिए कि वो देश तो गुलाम होना ही होना है। ये ठीक है। तो फिर अब इसके आगे, आगे वाला जो टॉपिक है, अब देखिए कुछ इसमें इंपॉर्टेंट वर्ड्स आए हैं, उसके बाद देखते हैं कि पोएम में उनका प्रयोग हुआ है किस अर्थ में और उसका जनरल अर्थ कुछ और होता है। तो फियर, ड्रेड, ये पोएम में यूज है इस मीनिंग में, और ये इसका मीनिंग यह भी होता है, बात वही है, डर। माइंड, थिंकिंग फैकल्टी और इंटेलेक्ट भी उसका मीनिंग है, पोएम में यूज हुआ है थिंकिंग फैकल्टी के सेंस में ये। Free with restrictions of any kind, independent, ठीक है। तो ये फ्री, फ्री का मतलब है कि बिना किसी बंधन के, बिना भेदभाव के, with restrictions of any kind, without rest, free, without restrictions of any, without है, विदाउट होना चाहिए ये, without restrictions of any kind और इंडिपेंडेंट, स्वतंत्र। Narrow, limited in outlook, outlook में नज़रिया आदमी का छोटा हो, नैरो उसको बोलते हैं। कॉन्ट्रैक्टेड माने शॉर्ट, छोटा, नैरो का मतलब पतला, तो पतला मतलब छोटा, शॉर्ट, उसी अर्थ में है। लिमिटेड, लिमिटेड आउटलुक तो बोलते हैं नैरो आउटलुक है आपका। आप क्या बहुत बड़ी बात नहीं बोलते हैं, आपका जो आउटलुक है that is very narrow. तो डिजर्ट, डिजर्ट का मतलब होता है इंटेलेक्टलेस प्लेस, ये पोएम में इसका अर्थ यही है कि बिना बुद्धि की जगह जहाँ आदमी सोचता नहीं हो, ये बैरन प्लेस, और सही मायने में है कि जहाँ कुछ होता नहीं है, रेगिस्तान होता है, उसको बोलते हैं डिजर्ट। फॉरवर्ड, एहेड, पोएम में है आगे, एहेड टुवर्ड्स फ्रंट, ये मीनिंग हुआ। अब आपको ये सारा कुछ आपको हुआ, तो कुल मिलाकर के पोएम में आपने क्या देखा कि इसको अगर कहा जाए एक लाइन में कहने के लिए तो स्लेवरी टू फ्रीडम, स्लेव दास से आज़ादी की तरफ, दासत्व से स्वामित्व की तरफ, दासत्व ये से स्वामित्व की तरफ बढ़ना, मतलब गुलामी से आज़ादी की ओर बढ़ना, इसी का प्रयास है ये poem. The poet wants, the poet Rabindranath Tagore wants to feel all the people of this country to, uh, the importance of freedom. So he has composed this poem. Actually he is a great poet, he is a humanitarian. So my dear friends, इतना कुछ दिमाग में अगर आप रखते हैं तो इस पोएम से कुछ भी प्रश्न आएगा तो आप छोड़ नहीं पाओगे, छूटेगा ही नहीं। तो ये देखते हैं और फिर इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का लिस्ट बना करके आपके समक्ष लाएंगे। आप प्लीज़ मेरा वीडियो देखते रहिए और कुछ चाहिए तो इस पर आप कमेंट भी करेंगे, मैं इसको पर बिल्कुल ध्यान रखूँगा। Thank you for viewing, have a nice day.